पतादे कि अपकी भार भारत ने इन गेम्स में कुल 61 medal जीते हैं जिसमें 22 gold, 16 silver और 23 bronze शामिल हैं इस आदवर्द प्रदेशन के चलते भारत ने चौथा इस्तान हासिल कर देश का नाम रोशन किया है इन 4 gold में से 3 तो बैर्मिंटन में भारत ने जीते हैं भारत ने Commonwealth Games 2022 में 22 gold, 16 silver और 23 bronze जीत कर कुल 61 पदक जीत कर अपने अभियान का समापन किया है इसी के साथ आपको बता दें कि 2018 में भारत ने gold coast में 26 cents medals जीत कर 66 पदक अपने नाम किये थे और तीसरा इस्तान हासिल किया था लेकिन इस बार उस आंकड़े को पार नहीं कर पाया फिर भी बहुत ही बहतरी प्रदर्शन करके अपने देश का नाम रोशन कर दिया है बताते कि भारत को सबसे जादा gold और बाकी medals कुष्टी में मिले हैं जहां देश ने 6 gold, 1 silver और 5 bronze सहे 12 पदक जीते हैं वेटलिफ्टिंग ने भारत अभियान की बहतरी शुरुआत करते हुए 3 सुन, 3 रचत और 4 कान से सहे 10 पदक जीते हैं पदक तालिका में भारत चौथे स्थान पर रहा इसे के साथ आपको बताते चलें कि ऑस्ट्रेलिया 178 medals के साथ टॉप पर रहा इसे के साथ पीवी सिंधू ने महिला एकल के फाइनल मुकाबले में क्यानेडा की मिशेल को हरा कर गोल्ड मेडल जीता है सिंधू की जीत के साथ भारक पदक तालका में न्यूजिलैंड को पीछे छोड़ते हुए चोथे स्थान पर पहुच गया पीवी सुंधू के अलावा लक्ष सेंग, सादविक और चिराक के जोड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है भारतिय पुरिश होकी टीम को ऑस्ट्रिलिया के हाथो 0-7 से हार का सामना भी करना पड़ा भारतिय होकी टीम को तीसरी बार कॉमनवेल्ड गेम्स में सिल्वर मेडल मिला है पर इसके साथ साथ अकर ओवरॉल कॉमनवेल्ड के इतिहास को देखें तो ये भारत का अब तक किसी भी कॉमनवेल्ड सीजन में पाचवा बेस्ट पफॉर्मेंस रहा है भारत ने अब तक किसी कॉमनवेल्ड सीजन में सबसे जादा 101 मेडल जीते हैं ये उपलब धी भारत को 2010 के कॉमनवेल्ड में हासिल हुई थी तब ये गेम्स भारत की मेजबानी में दिल्ली में हुए थे उस समय भारत मेडल टैली में दूसरी नंबर बर रहा था लेकिन इस बार भी भारती खिलाडियों ने बहुत दमदार प्रदर्शन के साथ भारत का नाम रोशन किया है और कई पदक अपने नाम कर चौथा इस्तान हासिल किया है ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हैं देशितनी उसके साथ धन्यवाद